नमस्कार दोस्तों, मैं प्राची सुपर कोचिंग IAS पे Testbook में आप लोगों का बेहद स्वागत करती हूँ। आप देख पा रहे होंगे कि the Hindu newspaper के दो स्क्रीनशॉट मैंने आपको दिखाए हैं, जहां पर एक में ये बताया जा रहा है कि world bank ने इंडिया का जो ग्रोथ प्रोजेक्शन है उसको 6.9% पर जो है रेज कर दिया है। दरअसल world bank के द्वारा इंडिया की जीडीपी की जो फोरकास्ट की जा रही थी, अगर पिछले 3 बार का हम आंकड़ा देखते हैं तो उसको डाउनग्रेड किया गया था, उसको हमेशा कम कर दिया गया था, लेकिन ये अब जो है दिखाई देता है कि उनकी तरफ से इस फोरकास्ट को एक पॉजिटिव ट्रेंड में दिखाया गया है, यानी कि गुड न्यूज़ इंडिया के लिए निकल कर आती है। यहाँ पे आप देखेंगे जो फिच है उन्होंने इंडिया की जो फोरकास्ट है उसको लो कर दिया है। लेकिन दोनों न्यूज़ में एक थोड़ी समझने वाली बात है, यहाँ पे world bank ने जो एक पॉजिटिव ट्रेंड हमें दिखाया है ये दरअसल हमारा फाइनेंशियल ईयर 22-23 के लिए दिखाया है, और फिच ने जो डाउनग्रेड किया है ये दरअसल फाइनेंशियल ईयर 23-24 के लिए किया है। तो इसको थोड़ा सा समझ कर चलिएगा। अब देखिए, world bank ने इंडिया के मैक्रो इकोनॉमिक्स की काफ़ी तारीफ की है, साथ ही कंपैरेटिवली बाकी कंट्रीज़ के world bank ने ये भी कहा है कि भारत जो है अच्छा परफॉर्म कर रहा है। किस आधार पर world bank के द्वारा ये कहा गया है और हमारी अर्थव्यवस्था के अंदर कौन कौन से फैक्टर कैसा परफॉर्म कर रहे हैं, ये हम इस वीडियो के माध्यम से समझने का प्रयास करेंगे। आखिरकार हमें पता होना चाहिए कि अगर ये कहा गया है कि देश की अर्थव्यवस्था अच्छा कर रही है या खराब कर रही है तो किस आधार पर कहा गया है। यहाँ पर बेसिकली आप अगर देखेंगे इंडिया की जीडीपी का एक प्रोजेक्शन मैं आपको दिखाती हूँ। जनवरी 2020 में हमें कुछ ऐसा दिख रहा था, then आप देखेंगे कि कोविड ने हिट किया एंड इसके बाद फिर से जो एक बूम हमें देखने को मिलता है, रिकवरी हमने की, जहाँ पे वी शेप रिकवरी की भी हमने बात की थी। एंड then इसके बाद आप देखेंगे लोअर ट्रेंड एक दिखाई दे रहा था, बट जुलाई 2022 के आसपास आप देखेंगे 13.5% का ये डाटा निकल कर आया था, then ये 6.3% हुआ। आगे आने वाले के लिए world bank ने कहा था कि आप 6.5 पर ग्रो करोगे, लेकिन अब इसको उन्होंने चेंज कर कर 6.9% जो है कर दिया है। यहाँ पे उन्होंने एक अपवर्ड ट्रेंड जो है दिखाया है। India GDP to grow at 6.9% in financial year 23 और will remain one of the fastest growing major economy says World Bank. ठीक है, हम जो है सबसे ज़्यादा तेजी से वृद्धि करने वाली एक अर्थव्यवस्था के रूप में रहेंगे अगर हम बाकी के साथ जो है अपना कंपेयर करें। ठीक है, 6 दिसंबर की एक न्यूज़ थी। तो लगातार 3 बार डाउनग्रेड करने के बाद अब जाके बैंक ने अपना जो कोर्स है उसको रिवर्स कर दिया है और बेसिकली ये कहा है कि जो बेसिकली ये फाइनेंशियल ईयर चल रहा है इसके अंदर अगर Q2 की बात करें तो वहाँ पे ग्रोथ एक स्ट्रॉन्ग देखने को मिली, और अगर Q3 की बात करें तो डिमांड एक्चुअली जो है डोमेस्टिक मार्केट में थी, इसलिए हम अपना जो है ये एस्टिमेशन चेंज कर रहे हैं। ठीक है, यहाँ पे आप देखेंगे कि world bank ने भी क्या किया है, जो करंट फाइनेंशियल ईयर चल रहा है इसको पहले उन्होंने 6.5% रखा था, अब इसको उन्होंने क्या किया है, 6.9% कर दिया है, जबकि ये 6.5 भी उन्होंने अक्टूबर में ही एस्टिमेशन दिया था, दिसंबर में उन्होंने जो है चेंज कर दिया है। उन्होंने क्या कहा है कि जो एक एक्सटर्नल एनवायरनमेंट के द्वारा चैलेंजेस प्रस्तुत किए जा रहे हैं विश्व स्तर पर सभी अर्थव्यवस्थाओं के लिए, उसके जगह पर भारत की इकोनॉमी एक रेजिलियंस दिखाती है। यानी कि रशिया यूक्रेन वॉर के जो स्पिल ओवर इफेक्ट हुए हैं सभी विश्व की अर्थव्यवस्थाओं पर, यूएस के अंदर जो फेड है वहां पर बेसिकली एक टाइट मॉनेटरी पॉलिसी को फॉलो कर रहा है। जब जब यूएस फेड की तरफ से टाइट मॉनेटरी पॉलिसी को फॉलो किया जाता है तो इमर्जिंग मार्केट के अंदर से जो एफपीआई फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट होती है वो एक्चुअली वहां से निकल कर यूएस की तरफ जाने लगती है। इसका मतलब मोटे तौर पर बस ये समझिए कि इन्वेस्टमेंट जो भारत की तरफ आ रही थी या बाकी इमर्जिंग कंट्रीज की तरफ आ रही थी वो वहां से वापस जो है यूएस की तरफ जाने लगती है। तो एक नेगेटिव सिनेरियो है, राइट। तो इसके अलावा चाइना के अंदर हम देख रहे हैं कि उनकी इकोनॉमी जो है थोड़ा स्लगिश सा एक आउटलुक दिखा रही है। यूरोप के अंदर एक एनर्जी क्राइसिस देखने को मिल रहा है। इवन हम अपनी एनर्जी के लिए जिस क्रूड ऑयल पर डिपेंड करते हैं उस क्रूड ऑयल की कीमतों में भी हमें उतार चढ़ाव देखने को मिल रहा है। डोमेस्टिक मार्केट की बात करें तो हमारे यहाँ इन्फ्लेशन काफ़ी हाई चल रही थी, जिसकी वजह से आरबीआई ने भी अपना policy rate that is repo rate उसको जो है लगातार बढ़ाया है। अगर आप आज ही की न्यूज़ देखेंगे तो आरबीआई ने आज भी जो है रेपो रेट में चेंज किया है, ठीक है। ये सारी चीज़ें थी। इसके बावजूद जो है world bank के द्वारा कहा जा रहा है कि भारत की अर्थव्यवस्था एक रेजिलियंस दिखाती है। किस आधार पर कहा गया? क्योंकि इंडिया के अंदर जो मैक्रो इकोनॉमिक्स के बेसिकली फैक्टर्स हैं वो अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। हम चार्ट्स के माध्यम से, डाटा के माध्यम से उनको समझने का प्रयास करेंगे। यहाँ पर देखिए, लेकिन ये तो बात हो रही थी करंट फिस्कल ईयर की। अगर नेक्स्ट की बात की जाए तो world bank ने जो है नेक्स्ट के लिए जो अपनी एक इंडिया की ग्रोथ का फोरकास्ट था उसको कम किया है। पहले उन्होंने कहा था 7% रहेगा, अब वो कह रहे हैं 6.6% रहेगा। ये फिच के जो है स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग जाता है। फिर इसके अलावा world bank ये कह रहा है कि जो बाकी इमर्जिंग इकोनॉमीज हैं वहाँ पर एक क्या है स्लो डाउन देखने को मिल रहा है। इसकी वजह से भारत इन्वेस्टर्स के लिए एक अट्रैक्टिव स्टेट बन सकता है, यानी कि इन्वेस्टमेंट जो है भारत में हमें देखने को मिल सकती है। देखिए world bank ने क्या कहा, रैपिड मॉनेटरी पॉलिसी टाइटनिंग हो रही थी, ठीक है, जिसकी वजह से पोर्टफोलियो जो इन्वेस्टमेंट थी उसमें आउटफ्लो देखने को मिल रहा था, रुपी का डेप्रिसिएशन हो रहा था। कुछ दिन पहले हमने पढ़ा था कि रुपी ने अपना जो है लोवेस्ट बेसिकली हिट कर लिया था, ठीक है, अगर हम यूएस डॉलर के कंपैरिजन में बात करते हैं तो। ग्लोबल लेवल पर कमोडिटी प्राइसेस जो है वो हाई थे, हमारे यहाँ पे जो हमारा अकाउंट डेफिसिट है, करंट अकाउंट डेफिसिट है, वो भी बढ़ता जा रहा था। देखिए इंडिया के एक्सपोर्ट्स ठीक परफॉर्म तो कर रहे हैं, बट स्टिल हमारे जो गुड्स के अंदर इंपोर्ट्स हैं वो इतने ज़्यादा हैं कि फाइनली हमारा मर्चेंडाइज ट्रेड डेफिसिट रहता है, जिसको हम ऑफसेट करते हैं अपने सर्विस एक्सपोर्ट से। ठीक है, आप कह सकते हैं कि सर्विस के ट्रेड में जो है हमें सरप्लस देखने को मिलता है। तो फोकस करते हैं यहाँ पर, इन सारे सिनेरियोज के बीच में भी world bank ने क्या कहा है कि जो basically other emerging market economies हैं उनके कंपैरिजन में इंडिया जो है ग्लोबल जितना भी स्पिल होता है उससे इंसुलेट रहता है। हम बाकी जो चीज़ें हैं उससे फिर भी बचे रहते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि इंटरनेशनल ट्रेड के कंपैरिजन में अगर उधर कुछ इधर उधर हुआ भी है, इंडिया की जो डोमेस्टिक मार्केट है उसके अंदर काफ़ी डिमांड है। देखिए हमारी पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, पॉपुलेशन है तो उनकी अपनी डिमांड्स भी हैं गुड्स एंड सर्विसेज को लेकर। तो डोमेस्टिक डिमांड अगर स्ट्रांग रहती है तो इंडिया की अर्थव्यवस्था ठीक ठाक परफॉर्म कर लेती है। इसके बाद यहाँ पर देखेंगे कि world bank इस बात को लेकर भी कॉन्फिडेंट है कि अगर एक ग्लोबल स्लो डाउन देखने को मिलता है तो उसका इंडिया पे लेस इम्पैक्ट होगा। ठीक है, दूसरा यहाँ पे देखिए जो रिपोर्ट का नाम था वो था नेविगेटिंग the strong और स्टॉर्म्स, और इसमें स्ट्रॉन्ग मैक्रो इकोनॉमिक्स फंडामेंटल्स की जो है तारीफ की गई है। ठीक है, अगर हम कंपेयर करें बाकी जो है इकोनॉमीज उनका, बाकी जो देश की अर्थव्यवस्था है उनका भारत के साथ, तो आप देखेंगे कि बाकियों में एक डाउनग्रेड देखने को मिलता है। जैसे हम आप देखिए सितंबर 2022 है ना, ये बेसिकली आपका ये वाला जो कलर है, ठीक है, वॉयलेट, ये देखने को मिलता है। वर्ल्ड में आप देखेंगे डाउनग्रेड है, यूएस भी, ईयू भी, United Kingdom and China also. ठीक है, तो बाकी में देखिए आपको एक डाउनग्रेड मूवमेंट देखने को मिलता है। ठीक है, अब हम बात करते हैं कि जो जीडीपी ग्रोथ थी है ना, उसके बारे में। देखिए फाइनेंशियल ईयर 15 का क्वार्टर 1, यहाँ से अगर आप शुरुआत करें और फिर पहुंच जाइए फाइनेंशियल ईयर 21 के क्वार्टर 1 में, तो इतनी जो है नेगेटिव ग्रोथ थी, बाउंस बैक किया रिकवरी ने। ठीक है, इसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे हमें एक बेसिकली अच्छी कहेंगे आप ग्रोथ देखने को मिली थी, लेकिन फाइनेंशियल ईयर 23 के क्वार्टर 1 में ये कितनी थी, 13% समथिंग थी। अगर आप बात करेंगे यहाँ पर फाइनेंशियल ईयर 2023 के क्वार्टर 2 में तो ये 6.3 थी। ठीक है, तो एक आप कह सकते हैं कि आपको यहाँ पर एक डाउनग्रेड देखने को मिला था, बट अगेन अब ये आपको एक अपवर्ड ट्रेंड देखने को मिलेगा। फाइनेंशियल ईयर क्वार्टर 3 की यहाँ पे बात हुई है, क्वार्टर 4 अभी आना बाकी है। आप सभी जानते होंगे एक साल में बेसिकली 4 क्वार्टर्स होते हैं, जैसा कि नाम बताता है 3-3 मंथ्स के। 3 मंथ्स के क्वार्टर का जो है कंपैरिजन किया जाता है कि क्वार्टर 1 में कैसा था, 2 में कैसा था, राइट। इसको जो है थोड़ा सा ध्यान रखिएगा।
अब बाकी कंट्रीज के साथ अगर हम इंडिया की इकोनॉमी का एक कंपैरिजन देखें तो रेड कलर से जो आपको ये लाइन दिखाई दे रही है ये इंडिया को रिप्रेजेंट करती है और बाकी जो है जो अदर कंट्रीज है उनको रिप्रेजेंट करती है। यहाँ पे आप रेड लाइन देखेंगे तो बेसिकली आप देखेंगे हिट भी सबसे ज़्यादा हुआ था एंड then recovery भी यहाँ पर अच्छी देखने को मिली है, ठीक है। और ये क्या बात कर रहा है, आप देखेंगे Q2 की यहाँ पे बात कर रहा है 2021 की। Then again आप देखेंगे ये यहाँ पर बाकी कंट्रीज के कंपैरिजन में अच्छा जो है थोड़ा सा दिखता है, ठीक है। तो यहाँ पर चार्ट ये दिखाने की कोशिश कर रहा है कि इंडिया की अर्थव्यवस्था फिर भी दूसरी अर्थव्यवस्थाओं के कंपैरिजन में थोड़ा बेटर परफॉर्म कर रही है। अब हम देखते हैं इंडिया के अंदर वो कौन कौन से सेक्टर हैं जिनकी परफॉर्मेंस अच्छी देखने को मिल रही है। जैसे दो का कंपैरिजन मैं आपको दिखाती हूँ। एक हम मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर की बहुत बात करते हैं, तो मैन्युफैक्चरिंग में आप देखेंगे तो नेगेटिव यहाँ पे दिखाई दे रहा है -4.3। लेकिन अगर हम प्राइवेट फाइनेंशियल कंजप्शन एक्सपेंडिचर की बात करें, अगेन मैंने क्या कहा, भारत के अंदर जो एक डोमेस्टिक डिमांड है वो ठीक है, तो प्राइवेट फाइनल कंजप्शन एक्सपेंडिचर की बात करें तो देखिए 58.4% यहाँ पे दिखता है। साथ ही गवर्नमेंट का जो फाइनेंशियल कंजप्शन हो रहा है उसमें भी देखिए 8.8% दिखता है। ये कुछ सेक्टर्स ऐसे हैं जो हमारी अर्थव्यवस्था को एक पुश देने का काम कर रहे हैं। फिर यहाँ पे देखिए प्राइवेट कंजप्शन और इन्वेस्टमेंट में जो है ग्रोथ देखने को मिली है अक्टूबर के दौरान। अगर बात करें इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन की, फ्रेट ट्रैफिक की, तो ये जो प्री पेंडेमिक लेवल था उससे ऊपर रहे हैं। इसके बाद अगर बात करें जो पैसेंजर व्हीकल की सेल्स है या एयर पैसेंजर ट्रैफिक है वो भी बढ़ा है, हालांकि प्री पेंडेमिक लेवल से कम है। कुछ और डेटा की बात करते हैं। देखिए scaling record highest after a year. अगर हम बीएसई सेंसेक्स की बात करें तो हमने देखा था, देखिए पेंडेमिक इंड्यूस्ड एक फॉल देखने को मिला सेंसेक्स में, फिर देखिए वॉर लेड मार्केट क्रैश देखने को हमें यहाँ पे मिला, लेकिन अगेन ये क्या है, बैक टू विनिंग वेज, ये आपको एक जो है अपवर्ड ट्रेंड यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो ये बेसिकली दिखाता है कि आपके स्टॉक मार्केट के अंदर भी पॉजिटिव सेंटिमेंट्स देखने को मिल रहे हैं। अब बात करते हैं फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट की, ठीक है, कितना आ रहा है। तो मैंने आपको क्या बताया था कि हमें बेसिकली क्या देखने को मिल रहा था, एक आउटफ्लो देखने को मिल रहा था, ठीक है। रिकॉर्ड लेवल पर एफपीआई का आउटफ्लो हमें पिछले कुछ महीनों में देखने को मिला है। लेकिन अगर आप Q2 2023 की बात करें तो ये आपको देखिए वापस से क्या है, एक पॉजिटिव ट्रेंड दिखाता है, ठीक है, यानी कि इन्वेस्टर्स का फिर से इंडिया को लेकर एक पॉजिटिव सेंटीमेंट यहाँ पर दिखता है। इसलिए एफपीआई को हॉट मनी कहते हैं। एक क्वार्टर में वो नेगेटिव ग्रोथ दिखा सकते हैं, दूसरे क्वार्टर में पॉजिटिव ग्रोथ दिखा सकते हैं। इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन की अगर हम बात करें तो फाइनेंशियल ईयर के दूसरे हाफ में ये भी जो है पिक करता हुआ दिखाता है। जैसे कैपिटल गुड्स, प्राइमरी गुड्स वगैरह यहाँ दिखाए गए हैं। अगस्त 2022 के कंपैरिजन में सितंबर 2022 आप देखेंगे तो आपको क्या है, ये पॉजिटिव ट्रेंड यहाँ पर दिखता है। इसके अलावा इंडस्ट्री प्रोडक्शन इंडेक्स, ये देखिए ये जो डॉट डॉट वाली लाइन है ये इंडस्ट्री प्रोडक्शन इंडेक्स दिखाती है, जो मई 2022 में तो ऊंचा गया था लेकिन फिर नीचे दिखा रहा था। अगस्त 2022 में लोएस्ट हिट हुआ और अभी ये फिर से सितंबर 2022 में एक जो है आप कह सकते हैं अपवर्ड ट्रेंड दिखा रहा है। ठीक है, रुपी की बात करते हैं तो बाकी जो इमर्जिंग मार्केट कंट्रीज हैं उनकी जो करेंसी है उसके कंपैरिजन में रूपी आउट परफॉर्म कर रहा है। ठीक है, जैसे आप देखेंगे इंडोनेशिया, वियतनाम, मैक्सिको और ब्राजील, ब्राजील जो कि ब्रिक्स का भी एक पार्ट है, उसके कंपैरिजन में इंडिया देखिए क्या है, बेटर दिखता है। ठीक है, यहाँ पे बताया गया है कि रूपी ने basically record low trend show किया था अगर हम बात करें मिड अक्टूबर की, क्योंकि यूएस फेडरल रिजर्व के द्वारा टाइटनिंग मॉनेटरी जो है पॉलिसी को अपनाया जा रहा था, लेकिन अभी ये क्या है, बेसिकली जो ऑफ लो था उससे बाहर आ रहा है। ठीक है, तो रूपी भी जो है वो पिकअप करता हुआ दिखाई दे रहा है। उसके बाद देखिए मर्चेंडाइज ट्रेड डेफिसिट की बात करें, ये हमारा जो है बढ़ रहा है, मैंने आपको बताया। तो यहाँ पे आप देखेंगे ये जो है ये गुड्स का इंटरनेशनल ट्रेड दिखाता है। ये देखिए ये आपको क्या है डाउनवर्ड दिखाता है, यानी कि बेसिकली अगर हम गुड्स के इंटरनेशनल ट्रेड की बात करें तो हमारा क्या है यहाँ पे डेफिसिट है, है ना। इसके अलावा अगर हम सर्विस की बात करें तो ये देखिए सर्विस में हम थोड़ा अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, ये पॉजिटिव दिखता है। लेकिन ओवरऑल मिला के अगर हम करंट अकाउंट की बात करें तो करंट अकाउंट भी हमें क्या है डेफिसिट दिखाई देता है, नेगेटिव है। ठीक है, ये थोड़ी सी यहाँ पे बेसिकली हमें अपने एक्सपोर्ट्स पर जो है काम करने की ज़रूरत है। इसके बाद वॉर की वजह से जो एक इन्फ्लेशन हमें देखने को मिली थी, उसकी वजह से जो एक प्रेशर अर्थव्यवस्था पे आया था वो भी अब थोड़ा सा सॉफ्टन हो रहा है। जैसे आप देखेंगे कि एक तरीके से इन्फ्लेशन में आपको ये पिकअप दिखाई देता है, लेकिन अगर यहाँ पे आप बात करें तो होलसेल जो है हमारी इन्फ्लेशन और रिटेल इन्फ्लेशन दोनों में एक डाउनवर्ड रेट देखने को मिल रहा है। इसलिए आरबीआई की तरफ से इस अभी पहले कहा गया था कि इन्फ्लेशन थोड़ी थोड़ी कंट्रोल में आ रही है, लेकिन अभी भी क्या है हमारा जो एक बैंड है इन्फ्लेशन का उससे ज़्यादा हाई है, तो अभी भी हमें टाइट मॉनेटरी पॉलिसी को लेकर चलना पड़ेगा। और आज ही की न्यूज़ मैंने आपको बताया कि रेपो रेट में उन्होंने चेंज किया है। अब बात करते हैं फिच ने क्या कहा। फिच ने बेसिकली इंडिया का जो ग्रोथ फोरकास्ट था वो इस फिस्कल ईयर के लिए तो सेम रखा, that is 7%, लेकिन उन्होंने अगले 2 साल के लिए जो इंडिया के ग्रोथ प्रोजेक्शंस है वो कट कर दिए हैं। जैसे उन्होंने क्या कहा कि जो करंट फिस्कल ईयर है वो तो ठीक है, लेकिन 23-24 में 6.2% रहेगा और 24-25 में थोड़ा पिक करेगा, लेकिन फिर भी 6.9% रहेगा। फिच क्या एक रेटिंग एजेंसी है, इन्होंने क्या कहा है कि भाई अगर करंट फिस्कल की बात करें तो चीज़ें ठीक है, लेकिन आगे जो है थोड़ा सा इंडिया के लिए भी एक कठिन समय है। ठीक है, अब बेसिकली जो यहाँ पर हैं, ठीक है, इनकी मैंने आपको फोटो दिखाई है मिस्टर कुमाऊं, ये बेसिकली क्या है world bank के आप कह सकते हैं एक तरीके से इंडिया की यहाँ पे हैं, इनसे ये पूछा गया कि क्या इंडिया में एक जॉबलेस ग्रोथ देखने को मिल रही है, क्योंकि एक आरोप लगता है कि ठीक है, हो सकता है आपके ग्रोथ के पैरामीटर्स काम कर रहे हो लेकिन बेरोजगारी बहुत है, तो जॉबलेस ग्रोथ क्या इंडिया में देखने को मिल रही है। जब इनसे ये पूछा गया तो उन्होंने ये जवाब दिया, देखो जॉब क्रिएशन तो हो रहा है लेकिन इनफॉर्मल सेक्टर में हो रहा है। अब पॉलिसीज़ को इस तरीके से फ्रेम करना है कि इन इनफॉर्मल जॉब्स को फॉर्मलाइज कैसे किया जाए या फिर जो जॉब क्रिएशन है वो विजिबल कैसे हो, सोचना ये है। ठीक है, साथ ही इन्होंने ये कहा अगर रिन्यूएबल एनर्जी या ग्रीन इकोनॉमी के सेक्टर्स पे काम होता है तो इससे काफ़ी ज़्यादा जॉब जो है क्रिएट होंगी। तो यहाँ पे एक सॉल्यूशन भी नज़र आता है कि क्लाइमेट चेंज को लेकर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ऑलरेडी इतना काम कर रही है, अगर उसी को और बेहतर तरीके से किया जाए तो यहाँ पे जॉब क्रिएशन भी देखने को जो है हमें मिल सकती है, जिससे फाइनली एक सस्टेनेबल डेवलपमेंट का जो हमारा गोल रहता है उसको भी हम जो है अचीव कर पाएंगे। ठीक है, अब एक अगर भविष्य की प्रोजेक्शन की बात की जाए तो क्या दिखाता है, देखिए 2013 में हम अगर यहाँ से चले, अगर 2022 में हम यहाँ पे हैं, ये थोड़ा सा देखिए आपको क्या दिखा रहा है, डाउनवर्ड ट्रेंड दिखा रहा है 2025 तक, लेकिन 25 के बाद देखिए एक दिखाता है प्रोजेक्शन कि शायद जो है भारत का समय रहेगा 2028 में कुछ इस तरह का, जहाँ पर जो है एक दिखाया गया है इंडिया की जीडीपी की एक फ्यूचर फोरकास्ट यहाँ पे जो है बेसिकली दिखाई गई है, सोर्स आप देख सकते हैं, राइट। तो that's all from my side. मुझे उम्मीद है कि इंडिया के मैक्रो इकोनॉमिक्स कैसे काम कर रहे हैं ये आप चार्ट के माध्यम से समझ पाए होंगे। World Bank ने क्या रीजंस दिए हैं हमारे gdp forecast को लेकर वो आप समझ पाए होंगे, और भविष्य के लिए एक सॉल्यूशन पर भी हमने बात की है जो आपको एक वे फॉरवर्ड में हेल्प करेगा। जल्द मिलूंगी आपको एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। जय हिंद।